हेलो दोस्तों आज हम समझते है clock face rule क्या है तो जो clock face rule है यह तो सोज में आता है कि यह एक rule है बट बात आती है clock face rule हमें पढ़ना ही क्यों है यानि कि कोई doubt रहा होगा कोई problem आई होगी तब हिस rule को बनाया गया होगा जिससे की जाना गया clock face rule के नाम से तो पहले हम यही एक्चली हम लोगोंने क्या पढ़ा था कि जब भी कहीं से करेंट फ्लो करता है तो उसके आसपास एक मेंगनेटिक फील्ड प्रोडियूस होता है आपको याद था तो प्रॉब्लम आई जब एक सर्कूलर कोईल ली गई जो सर्कूलर वायर लिया गया तो सर्कूलर वायर के अ तो इसमें एक मेंगनेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ तो डाउट क्या हुआ कि मेंगनेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है इसका मतलब क्या है कि मेंगनेटिक फील्ड नॉर्स से निकलता है साउथ मेंटर होता है बट यहां पर तो एक सिंगल वायर है जो आप पर यह तो magnetic field का north कौन सा और south कौन सा बात समझ में आई क्या problem है क्या doubt है यह doubt आया कि circular wire में current blow कर रहा है अब इसका north का रहा है तो south का रहूं क्योंकि magnetic field है तो north भी होगा south भी होगा हमने पढ़ा देख तो कहां पर है तो इस problem का जो solution दिया वो दिया clock face rule ने तो पहली बात समझ आगे clock face rule हम क्यों पढ़ रहे है क्योंकि हमें एक doubt प्रॉब्लम है उसको solve करने के लिए अब इसने किस तरीके solve गया वो समझते है तो पहले देखो क्या लिखा हुआ है कि it is a concept used to determine the polarity of a circular wire while getting current यानि कि यूज होता है circular wire की polarity पता करने के लिए वह हमने बोला भी ठीक है तो किस तरीके सर्पता करते हैं लोग इसकी polarity तो देखो त्यांदे समझ ना जो आपको यह वायर है इसमें डिपेंड करता observer कहा से देख रहा है suppose करो आप देख रहे हो मैं आपकी तरफ से पीछे से देख रहे हो जैसे कर मैं इसको मानलू स्बूला कोई वायर तो यह वाला देंग तो इस तो होते हैं यह तो बात के लिए कि इक इतक पार हूं अदर से एक लोगा जो आप पीछे से देख पा रहे हो जैसे मैं मैं इसको मानलू Soil wire तो यह वाला face आप नहीं देख पा रहे हैं मैं देख पा रहा हम और यह वाला face मैं नहीं देख पा रहे हैं ठीक है दो face होते हैं अब इसमें यही एक face north wall होता है यह एक face south wall होता है तो पहला problem तो clear हो गया कि यह north to south कहा पर है हमें यह वदा चलिया कि जो circular coil wire है इसका 1 face जो observer दे तो जब सर्कुलर वायर को देख रहा है और जो ग्लॉक वाइज है तो इस तरीके से एक बना देंगे तो जो यह जो यह जो इस पर लिखा रहा है तो यह यानि कि जो सामने वाला ऑप जिर वर रहा है उसको कौन सा पूल दिखाई देगा अब पीछे वाले की बात कर लेते हैं अगर मानलो परेंत धार जा रहा है सपोष करो करेंट एं ट्र defines जा रहा है तो आगर करें एंट लॉक वाइस जा रा रहा है तो हमारी डिज्या आटा सूओ अब बात clear हुई तो यहां पर डिजाइन बनी भी हुई है जब किस तरीके से है जब करने आपको एंटी क्लोकवाईज है करेंट कैसा है अपको एंटी क्लोकवाईज तो नोर्फ वाइन सौथ बाई रहे हैं नोर्फ वाईज है तो सम्पल कॉंसेट पहरा है आपको सामने से देखन यानि कि नॉर्थ बात के लिए आई हो आपको कॉंसेट के लिए हो गया होगा अगा डाउट रही हो तो आप मुझे कॉमेंट रेक्षा को में करके बता सकते हैं ठीक है थैंक यू सो मच